अयोध्य में विवादित एस तल छोड़ दो नहीं तो सीमा पार भेज देंगे बाबरी मज़्जित विवादित के मुद्दै इकबाल अंसार्य को एक धमकी भरा पत्र मिला पत्र भेजने वाले ने विश्व हिंदु परिसत का गौरक्षक परमुक होने का दावा करते हुए अपना नाम सुर्य परकास सिंग बताया है पत्र बुद्बार को सुर्य परकास सिंग निवासी दादरा तैसिल मुसाफिर खाना और जिला मेठी के नाम से आया है जिसमें उसने खुद को स्री राम जनमभूमी का कार से वावाईनी का सदर से बताया है तमकी भरा पत्र भेजने वाले ने आयोदया और स्री राम के जिक्र करते हुए बावर का इतियास बताया जिसमें लिखा है कि मैंने तुमारा बहुत बड़ा भूभाग 1947 में पाकिस्तान को दे दिया और अनुसूची ठक जता है तो सिमापार खदेर दिये जाएगा क्योंकि भारत 600 राजने परिवार की इस रियासत है जो महराजा स्री राम के वनसज है ये हिंदूों का हिस्सा है आपको इसे समझना होगा नहीं तो सिमापार खदेर दिये जाएंगे हाला कि इस मामले में इकबाल अनुसारी ने अभी तक पुलीस में सिकायत दर्ज नहीं कराया है लेकिन उन्होंने अपनी जान को खत्रा बताया है इकबाल अंसारी ने कहा है कि वे गुरूबार को पुलिस अधिकारियों से मिलेंगे और इस धम की भरे पत्र कोई सिकायत कर जांच की मांग करेंगे अगर मुझे कुछ हुआ तो इसका जिम्मदार पर सासन होगा इकबाल अंसारी ने बताये कि पत्र कोरियर से आया है उन्होंने कहा कि मैं बावरी मजजित का पक्च कार हूँ मैं चाहता हूँ कि इस पत्र को परसासन मुख्य मंत्री और परधान मंत्री को दिखाये जाए जिसमें उन्हें पता चले कि मुझे जान का खत्रा है अनसारी ने ये भी कहा कि अगर मुझे कुछ होता है तो इसका जिम्मदार सिर्फ और सिर्फ सरकार होगी